नमस्कार, मैं हूँ हेमेंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं MP roundup. Madhya Pradesh का बहुचर्चित patwari bharti घोटाला, जिसने मध्य प्रदेश विधानसभा से पहले प्रदेश की राजनीति में एक भूचाल सा ला दिया था, उस घोटाले की जांच के लिए एक सदस्य जो कमीशन बनाया गया था, उस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। अब कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा ये तो किसी को मालूम नहीं है, लेकिन बताया ये जा रहा है कि कमीशन का मानना ये है कि यदि कोई गड़बड़ी एक या दो कॉलेज में हुआ हुई है तो उसको पूरे प्रदेश भर के लिए नहीं एक्सटेंड किया जा सकता। ये नहीं कहा जा सकता कि पूरे प्रदेश में इस तरह का स्कैम हुआ है। आपको बता दें कि साल 2022 के नवंबर में प्रोफेशनल एजुकेशन बोर्ड, जिसको पहले व्यापम भी कहा जाता था, उसने एडवर्टाइजमेंट निकाला था और लगभग 9000 वैकेंसीज को एडवर्टाइज किया था। लगभग 12 लाख लोगों ने इन वैकेंसीज के खिलाफ अप्लाई किया था और फरवरी से लेकर मार्च तक 2023 में ये एग्जाम्स कंडक्ट किए गए थे, जिसमें लगभग 9 लाख लोग अपीयर हुए थे। और जून 30 को 2023 को इसका रिजल्ट सामने आया और इस रिजल्ट में जो है गड़बड़ियाँ सामने आई, जिसमें यह पता चला कि एक ही कॉलेज जो ग्वालियर का एक एनआरआई कॉलेज है, उसके जो पहले 10 टॉपर्स थे उसमें से 7 टॉपर्स वहीं पर थे। जब इस पर हल्ला हुआ, स्टूडेंट सड़कों पर आए तो सरकार को एक्शन लेना पड़ा और जब सरकार ने एक्शन लिया, उस समय के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक कमीशन बनाया और कहा कि ये इसकी जांच करेगा। कमीशन ने एक के बाद एक, बल्कि तीन उनको एक्सटेंशन मिले और फाइनली जो है एक्सप्रेशन कमीशन ने, जस्टिस वर्मा कमीशन ने जो है सरकार को अपनी रिपोर्ट दे दी है। लेकिन अगर जिस तरह की बातें जो अभी इस कमीशन की रिपोर्ट को लेकर सामने आई हैं, तो स्टूडेंट्स में बहुत निराशा है, क्योंकि उस समय जब ये स्कैम, तथाकथित स्कैम बाहर आया था, तो इन टॉपर्स से जो लड़के सेलेक्ट हुए थे उनसे बात लोगों ने की थी, मीडिया के लोगों ने भी बात की थी और वो बेसिक क्वेश्चंस जैसे मध्य प्रदेश में कितने जिले हैं, इस तरह के क्वेश्चंस के भी आंसर नहीं दे पाए थे। तो सवाल यही है कि यदि अभी हालांकि इस कमीशन की रिपोर्ट को मानना है या नहीं मानना है, ये मुख्यमंत्री मोहन यादव को फैसला लेना है, लेकिन यदि सरकार इस कमीशन की रिपोर्ट को एक्सेप्ट करती है तो जो 8000 से कुछ थोड़े बहुत अधिक कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे उनके लिए जरूर अच्छी खबर है, लेकिन जो बाकी 9 लाख के करीब लोग जो इसमें अपीयर हुए थे उनके लिए बुरी खबर है और वो बार-बार अब फिर से कह रहे हैं स्टूडेंट्स की वो प्रोटेस्ट करेंगे। तो सवाल यही है कि उन स्टूडेंट्स के भविष्य का क्या होगा और क्या वाकई में ही ये संभव है कि एक ही स्कूल से टॉपर्स निकल सकते हैं और उस एग्जामिनेशन सेंटर से जहां से ये टॉपर्स निकले उनको कुछ मालूम ना हो, और क्या ये इत्तेफाक ही हो सकता है कि वो एग्जामिनेशन सेंटर एक बीजेपी नेता का कॉलेज हो? इन तमाम सवालों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं senior journalist mister Deshdeep Saxena. Saxena ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
अब वास्तविकता तो नहीं मालूम कि इसमें कमीशन में, रिपोर्ट में जस्टिस वर्मा ने एक्चुअली में क्या लिखा है, लेकिन जो सूत्रों से छन कर बाहर खबर आ रही है, उन्होंने वो ये पता चला है कि उन्होंने लिखा है कि ये कुछ कॉलेजेस का मामला हो सकता है जहां पर इस तरीके की गड़बड़ियां हों या जिस तरह से एक टॉपर्स एक ही कॉलेज से निकले हों, लेकिन ये पूरा एक्स्ट्रापोलेट या पूरे मध्य प्रदेश को एक्सटेंड नहीं किया जा सकता। मोटा मोटी यही समझ में आ रहा है कि एक तरह से क्लीन चिट जो है दी जा रही है या दी जा सकती है और ऐसा माना जा रहा है कि कोई पटवारी भर्ती घोटाला मध्य प्रदेश में हुआ ही नहीं।
नहीं हुआ।
आप कितना इस बात से वाकिफ रखते हैं?
देखिए, हम क्या वाकिफ रखते हैं ये तो एक अलग बात है, लेकिन हमने देखा कि कुछ ऐसा हुआ था जिसको लेके संशय की स्थिति उत्पन्न हुई और खुद सरकार ने माना था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तभी एक वन मैन कमीशन भी बनाया गया था और उसको अपनी रिपोर्ट अगस्त के अंतिम दिन देनी थी। लेकिन चूंकि वो चुनाव का समय था और चुनाव के समय होने के कारण मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नहीं चाहते थे कि इस बात को लेके कुछ ज्यादा बवंडर हो या स्टूडेंट्स या जो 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 एप्लीकेंट्स थे वो सड़कों पे आए, जो उन्होंने करना शुरू कर दिया था, आ, तो वो बवाल नहीं चाहते थे, तो उन्होंने उस वक्त बात दबाने के लिए वन मैन कमीशन बना दिया और बोला कि अगस्त तक इसकी रिपोर्ट आ जाएगी, जो कि हमने देखा कि अभी आई है रिपोर्ट। तो कुछ ना कुछ तो था और मतलब कहीं ना कहीं तो आग थी, तभी तो धुआं दिखना शुरू हुआ। सरकार को भी ये समझ में आया, सस्पिशन था, बच्चों को भी ये समझ में आया। और फिर जिस तरीके से हमने देखा कि जो टॉपर्स थे वो कुछ बेसिक चीजों का जवाब भी नहीं दे पा रहे थे कि कितने जिले हैं मध्य प्रदेश में, हुज हु जो होता है एक जनरल नॉलेज का, उसके जवाब नहीं दे पा रहे थे, तो इससे शक और बढ़ा।
जी।
लेकिन इसमें दो चीजें हैं। अच्छी खबर यह है कि जो बहुत समय बाद पटवारी का एग्जाम हुआ था, उसमें जो बच्चों का चयन हुआ था, उनको अगर ये रिपोर्ट अगर मानते हैं और ऐसा सही है कि ये रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि कुछ गड़बड़ नहीं है, तो उनको नौकरी मिलेगी। और बुरी खबर यह है कि जो बहुत सारे जो बाकी 9 लाख लोगों ने उसमें भाग लिया था एग्जाम में, तो जो बाकी बच्चे उनको बहुत भारी निराशा हाथ लगेगी, जो ये सोच रहे थे कि गड़बड़ी है और उनको दोबारा से अपीयर होंगे एग्जाम में और शायद उनको रोजगार मिल सके।
अपेयर हुए थे। नहीं, देखिए देशदीप जी, जैसे आपने कहा कि भाई उस समय जो है प्रोटेस्ट हुए थे, तो प्रोटेस्ट तो स्वतः ही हुए थे, स्टूडेंट्स बाहर आए थे और बाहर आने के पीछे कारण ये थे क्योंकि उनको पता चला कि कुछ कॉलेजेस से ही टॉपर सारे निकले हैं और वो कॉलेज जो है किसी बीजेपी नेता का से जुड़ा हुआ है।
था।
तो उस समय मतलब ये कहना कि स्कैम हुआ था या नहीं हुआ था वो तो कमीशन ने इंक्वायरी किया, लेकिन उस समय क्योंकि राजनीति हो रही थी और चूंकि चुनाव का समय था, चुनाव से ठीक पहले नवंबर में चुनाव होने थे, जुलाई का ये मामला है, तो अगर जून जुलाई का, तो अगर उस समय ये कमीशन इंक्वायरी किया था, जैसे आपने कहा कि भाई मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नहीं चाहते थे कि उसके ऊपर कोई राजनीति हो और उससे बचना चाहते थे और उसका उनको शायद फायदा भी मिला, वो चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जीती भी। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या एक जो ये जिस तरीके के ये जुडिशियल कमीशन होते हैं, क्या ये और एक के बाद एक जिस तरीके से इन्होंने एक्सटेंशन लिए, एक महीने में जिस तरीके से रिपोर्ट फ़ाइल नहीं की जो शुरुआत दौर में करनी थी, क्या दूध का दूध और पानी का पानी करने के लिए ये सुनिश्चित करने के लिए ज़रूरी नहीं था कि किसी तरह की इन्वेस्टिगेशन इसमें हो? क्या ये कमीशन एम्पावर्ड होते हैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए? ये तो वहाँ गए, स्टूडेंट से बात की, बताया ये जा रहा है कि स्टूडेंट्स कोई एविडेंस नहीं दे पाए, तो एविडेंस देना तो स्टूडेंट्स का काम नहीं था, वो तो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी अगर कोई जाए जो गड़बड़ कर रहा है वो तो छुपा रहा है इस बात को।
नहीं है, बिल्कुल।
तो मेरा आपसे पूछने का मतलब यह है कि क्या ये जो इंक्वायरी कमीशन बनाया था ये पर्याप्त था इस स्कैम की जड़ तक जाने का के लिए, यदि इसमें कोई स्कैम था तो?
देखिए, सरकार ने, मैं मान के चलता हूं कि मुख्यमंत्री ने जब ये कमीशन बनाया था तो और एक रिटायर्ड जज उसके चेयर कर रहे थे, हाँ, लेकिन उनको उनको उन, उन उनको उनको क्या इंफ्रास्ट्रक्चर दिया गया, क्या जांच एजेंसीज थी, जैसे आपने बताया कि स्टूडेंट से एविडेंस मांग रहे थे, बहुत ज्यादा पारदर्शिता नहीं थी इस पूरे जो दौर में जो जो भी जांच उन्होंने करी।
देखिए देशदीप जी, पहले भी बहुत कमीशन बनते रहे हैं और व्यापम पहले भी बहुत खबरों में रहा है उस बहुत सारे कारणों की वजह से। जी।
कई बार पत्रकारों ने भी कोशिश करी है जानने की कि अब तक आपने क्या किया, क्योंकि एक एक महीने के एक्सटेंशन वो मांगते थे और उनको मिलते गए, और स्टूडेंट्स भी जाते थे वहां कि आप क्या कर रहे हैं, हमसे बात करिए, हम आपको एविडेंस देने आएंगे, ऐसा भी कई बच्चों ने बताया, लेकिन वो नहीं हुआ।
जी मिलते रहे,
देखिए हेमेंद्र जी, न्याय के बारे में कहा जाता है कि न्याय न केवल होना चाहिए बल्कि दिखना भी चाहिए कि न्याय हो रहा है बच्चों के साथ।
दिखना भी चाहिए, अच्छा,
और यही चीज इसमें बच्चों को नहीं दिखाई दे रही कि उनके साथ न्याय हो रहा है और ये दिख रहा है क्या कि न्याय हो रहा है, तो बच्चे बहुत ज्यादा सेटिस्फाई नहीं है। इसके बाद बहुत सारे फोन्स आए बच्चों के, जिससे समझ में आया कि उनमें सेटिस्फेक्शन नहीं है, एक, एक निराशा है, सस्पिशन है, संदेह बना हुआ है अभी भी।
निराशा है जी।
तो दूध का दूध पानी का पानी ऐसा लगता है नहीं हुआ है।
तो कैसे होगा, ये मेरा अगला सवाल है। उसके लिए क्योंकि अभी भी आज अगर देखें तो बच्चे जो हैं व्यापम के ऑफिस जाने वाले थे आज, कह रहे थे वो प्रोटेस्ट करेंगे, और धीरे धीरे से वो उस तरीके से बच्चों का गुस्सा जो है बाहर आना स्वाभाविक भी है।
सड़क पर फेंकना
तो क्योंकि ऑर्गेनाइज नहीं है, किसी तरह की पॉलिटिकल बैकिंग उनके साथ है नहीं, रूलिंग पार्टी क्योंकि बीजेपी के मतलब इन्वॉल्वमेंट था जो शुरू के आते दिनों थे और सरकार के खिलाफ की बात है, और ऑपोजिशन की आप हालत देख ही रहे हैं मध्य प्रदेश में क्या है। तो पहले भी ऑपोजिशन में तो इसमें कुछ भी नहीं किया था, वो तो सिवाय ये कांग्रेस पार्टी तो ये सोच रही थी कि बच्चों का गुस्सा का फायदा उनको मिलेगा, ऑटोमेटिकली मिलेगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी खुद उनके लिए कुछ करे ऐसा तो दिखा नहीं।
चुनावी रूप में मिलेगा।
अगर आप दिखाओ तो आप बताएं, तो कैसे न्याय मिलेगा?
देखिए, यही तो अब मुख्यमंत्री को या सरकार को ये इंश्योर करना है कि बच्चों को न्याय मिले, और थोड़े बहुत नहीं, नौ लाख बच्चे इस एग्जाम में बैठे थे। और देखिए कितने साल बाद ये एग्जाम हुआ था, करीब साढ़े आठ सौ
हाँ साढ़े आठ हज़ार।
वैकेंसीज थी, साढ़े आठ हजार वैकेंसीज थी। तो ये एग्जाम, मैं ये जानना चाहता हूँ कि इतने सालों तक ये पेंडेंसी क्यों रही, क्योंकि एक दिन में तो इतनी सारी पेंडेंसी हो नहीं जाती है साढ़े आठ हजार वैकेंसीज की, तो क्यों नहीं सरकार ने हर साल एग्जाम कराया और हर साल एग्जाम करा के धीरे धीरे किया। खैर वो बात वो वो वो, वो अलग बात है।
वो तो देखो चुनावी साल था इसलिए उन्होंने किया। अच्छा लेकिन देशदीप, मेरा आपसे फाइनल सवाल ये है कि व्यापम जो है, जिसने ये कंडक्ट कराया था एग्जाम, व्यावसायिक परीक्षा मंडल, professional education board, employee education board, नाम बदल रहे हैं इसके बार बार वो, और इससे पहले तमाम स्कैम इसमें हुए हैं। पीएमटी भर्ती घोटाला हुआ है, पुलिस रिक्रूटमेंट स्कैम हुआ है, वन रक्षक भर्ती घोटाला हुआ है। हमने उसमें देखा, उसमें हल्ला मचने के बाद सीबीआई इंक्वायरी हुई और देखा ये गया है कि जो बड़ी मछली जो है वो हमेशा से लेकर बचती आई है। कुछ चुनिंदा लोग, छोटे मोटे लोग जिन्होंने अपनी ज़मीनें भी दी और उनकी एडमिशन भी नहीं हुआ, सब कुछ बिक भी गया, उनको ज़रूर जेल थोड़ा बहुत हुआ है। तो क्या आपको लगता है कि प्रोफेशनल एजुकेशन बोर्ड जिस तरीके से सरकार ने ये प्रेजेंट इंक्वायरी बिठाई है, ये पर्याप्त है या सरकार को कुछ दूसरी इन्वेस्टिगेशन, ये दिमाग में रखते हुए कि व्यापम की हिस्ट्री ये है?
हाँ बिल्कुल, जैसे मैंने कहा कि दिखना चाहिए बच्चों को कि उनके साथ न्याय हुआ है। अब उसके लिए सरकार को जो भी करना पड़े। अभी तो पहले ये देखना है कि वो रिपोर्ट क्या है, उस रिपोर्ट में क्या क्लीन चिट दी गई है, और अगर क्लीन चिट दी गई है तो क्या मोहन यादव जी जो मुख्यमंत्री हैं वो क्या इस बात को मानने को तैयार हैं, सरकार इस बात को मानने को तैयार है कि जो रिपोर्ट आई है वो सही है, या फिर वो कुछ और बड़ी जांच करवाना चाहते हैं, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन मैं फिर ये कहता हूं कि दो चीजें हैं। एक तो जो व्यावसायिक परीक्षा मंडल था जिसको व्यापम बोलते थे, उसका नाम बदलने से, बार बार नाम बदलने से कुछ काम नहीं होना चाहिए।
कुछ नहीं होगा,
मध्य प्रदेश सरकार को ये चाहिए कि वो एक ऐसी एग्जामिनेशन बॉडी बनाए जिसकी विश्वसनीयता हो। देखिए आईआईटी के एग्जाम्स होते हैं, बड़े बड़े एग्जाम होते हैं हिंदुस्तान में, लेकिन जरा भी संशय नहीं रहता।
संशय कहीं नहीं होता, शक कहीं नहीं होता।
तो मध्य प्रदेश सरकार को चाहिए कि अच्छी खासी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन कंडक्ट करने की बॉडी बनाए। दूसरा, इस मामले में हर वो चीज करनी चाहिए जो कि लाखों बच्चों को, चूंकि उनका भविष्य का सवाल है, उनको ये लगे कि आ, सरकार ने उनके साथ न्याय किया है।
तो हर वो चीज करने की आवश्यकता है जिससे स्टूडेंट्स को, जो कि लाखों की संख्या में है, ये लगे कि उनके साथ ना केवल न्याय हुआ है बल्कि न्याय दिख, दिखे भी कि न्याय होते हुए दिखे सभी स्टूडेंट्स को। लेकिन क्या ऐसा संभव है, क्या ऐसा होगा, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। देखना होगा कि मुख्यमंत्री मोहन यादव जो ये वन मैन जुडिशियल कमीशन की रिपोर्ट है, क्या इसको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं। यदि एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो ये बहुत बड़ा सवाल होगा मध्य प्रदेश की पूर्व भारतीय जनता पार्टी सरकार के ऊपर, जिसके मुखिया शिवराज सिंह चौहान थे। और यदि नहीं, यदि एक्सेप्ट करते हैं मोहन यादव इस रिपोर्ट को, तो हो सकता है जो 9 लाख स्टूडेंट्स हैं जो इसमें अपीयर हुए थे उनके साथ शायद न्याय ना हो। एमपी राउंडअप में आज सिर्फ इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।